सो, आइए आज की क्लास में हम देखते हैं ऑक्सीकरण अंक संख्या या फिर अवस्था। सो गाइस यहाँ पर ध्यान से समझना कि ऑक्सीकरण अंक बोले तो भी, संख्या बोले तो भी और अवस्था बोले, तीनों चीज़ एक ही होती है। सो गाइस यहाँ पर ध्यान से समझना कि अगर किसी परमाणु में इसके ऊपर आवेश हो या फिर आयन हो तो वही क्या कहलाती है, उसकी ऑक्सीकरण संख्या या फिर अवस्था कहलाती है। जैसे कि यहाँ पर डेफिनेशन समझना, किसी परमाणु में उपस्थित आवेश को उस परमाणु की ऑक्सीकरण अंक कहते हैं। यानी कि कोई एटम है उसके ऊपर आवेश हो सकता है या फिर आयन हो सकता है, वो माइनस हो सकता है या धनायन हो सकता है। यहाँ पर बात आती है कि माइनस और धनायन दोनों आवेश होते हैं, हम जानते हैं। तो यहाँ पर आवेशों की संख्या होती है वही क्या कहलाती है, ऑक्सीकरण संख्या कहलाता है। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं गाइस, देखना जैसे कि मैं एग्जाम्पल लेता हूँ यहाँ पर ध्यान से समझना। मैंने क्या कहा कि किसी परमाणु में उपस्थित आवेश को उस परमाणु की ऑक्सीकरण अंक कहते हैं। तो यहाँ से ध्यान से समझना, एन ए प्लस, तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी हो जाएगी, प्लस वन। देखो प्लस वन प्लस वन, अब यहाँ पर प्लस लिखा है इसका मतलब वन तो है, टू तो नहीं कह सकते लेकिन वन तो है, तो प्लस वन इसकी ऑक्सीकरण संख्या हो जाएगी। इसकी देखते हैं गाइस, देखना एम जी प्लस टू, यानी कि यहाँ पर हो जाएगी क्या, प्लस टू। इसके ऊपर कुछ नहीं है, न्यूट्रल है ये, तो न्यूट्रल के लिए यहाँ पर हो जाएगा जीरो, इसमें माइनस वन, तो इसका हो जाएगा ऑक्सीकरण संख्या माइनस वन और इसके लिए हो जाएगी माइनस टू। तो गाइज किसी परमाणु में उपस्थित आवेश को उस परमाणु की ऑक्सीकरण अंक या संख्या कहते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर जब अणु और यौगिक आता है तब कैसे निकालते हैं, तो उसके लिए ऑक्सीकरण संख्या निकालने के लिए कुछ नियम है, इसका अनुपालना करते हुए हम इसका निकालेंगे। तो गाइस देखिए यहाँ पर मैंने ये कुछ नियम थे वो लिख दिए, जो कि यौगिक का ऑक्सीकरण अवस्था कैसे ज्ञात करते हैं इसके लिए। तो ध्यान से समझना, ये बहुत मैटर करता है आपके लिए। तो यहाँ पर समझना क्या है, इस पीरियोडिक टेबल में हम जानते हैं दो ग्रुप होते हैं, एक तो हो जाएगा फर्स्ट ए और एक हो जाएगा सेकेंड ए। जो फर्स्ट ए होते हैं उसमें कौन कौन से एलिमेंट आते हैं, हेलिना के रब से बरियाद। तो उसमें जो ऑक्सीकरण अवस्था पाई जाती है वो प्लस वन पाई जाती है, यानी कि सारे तत्वों में फर्स्ट ग्रुप में आने वाले सारे तत्वों में ऑक्सीकरण अवस्था पाई जाएगी प्लस वन, और सेकेंड ग्रुप में पाई जाती है प्लस टू, यानी कि सेकेंड ग्रुप में कौन आते हैं, बेटा मांगे कार, स्कूटर, बाप, राजी या रोए। तो यहाँ पर सेकेंड ए और फर्स्ट ए, इसमें प्लस वन और प्लस टू, तो सेकेंड हो जाएगा गाइस। समझना प्रत्येक यौगिक का ऑक्सीकरण अवस्था का बीजगणितीय योग शून्य होता है। समझना बात को, बीजगणितीय शून्य होता है। जैसे कि आपको कोई यौगिक देगा ए और बी, जैसे कि कोई आपको यौगिक दे देगा ए और बी, इसका ऑक्सीकरण बी का ऑक्सीकरण संख्या निकालिए, तो आपको यहाँ पर इसको इस टाइप से इसको प्लस एंड इंटू जो भी करते हैं उसके अगर टू होगा तो इसको इंटू कर देंगे यहाँ से टू का, लेकिन यहाँ पर सिंपल है तो यहाँ पर क्या करना है, ऐसे करके बराबर जीरो होता है। इसके कहने का मतलब ये है कि यौगिक का ऑक्सीकरण अवस्था का बीजगणित योग शून्य होता है। अब ध्यान से समझना, जैसे कि यहाँ पर ए और बी को यौगिक है, उसके ऊपर माइनस वन है, तो गाइज यहाँ पर जो लिखा होता है इसको बराबर के उस साइड लिखते हैं, यानी कि इस साइड लिखते हैं माइनस वन लिखा है तो माइनस वन लिखेंगे बराबर करके, न कि जीरो लिखेंगे।
तो गाइज यहाँ पर ये हो गया क्लियर। अब थर्ड समझना, हाइड्रोजन तत्व अपने यौगिक में ऑक्सीकरण अवस्था प्लस वन दर्शाता है, यानी कि हाइड्रोजन होता है उसकी ऑक्सीकरण अवस्था कितनी होती है, प्लस वन होती है, यानी कि इस यौगिक में पाया जाएगा तो उसमें हाइड्रोजन गिना जाएगा तो उसकी प्लस वन ऑक्सीकरण अवस्था होती है। देन ऑक्सीजन होता है उसकी जानते हैं हम कितनी होती है, माइनस टू होती है। अब यहाँ पर चौथे पॉइंट पर ध्यान देना है, पराक्साइड में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था या नंबर कितना होता है, माइनस वन होता है, न कि माइनस टू होता है। ध्यान से समझना, पराक्साइड का मतलब मैं यहाँ पर एग्जांपल लेता हूँ सोडियम पराक्साइड, ये एग्जांपल ले लिया। एन टू ओ टू, अगर ऐसा आ जाए, पराक्साइड आ जाए, इसे पराक्साइड कहते हैं, अगर तो ऐसा पराक्साइड आ जाए तब ऑक्सीजन की माइनस वन ऑक्सीकरण अवस्था या नंबर गिना जाता है। देन लास्ट एंड फाइनल देखना गाइज, हेलोजन होते हैं उनकी माइनस वन होती है, हम जानते हैं उसकी माइनस वन होती है। इसमें कौन कौन से, तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सारे आते हैं, तो उनकी कितनी होती है, माइनस वन होती है। अब हम एग्जाम्पल लेके समझेंगे, तो देखिए एग्जाम्पल कौन कौन से वो। सो देखिए गाइज मैंने ये कुछ एग्जाम्पल लिख दिए। तो गाइज इस टाइप के कुछ एग्जाम्पल आते हैं, तो यहाँ पर ध्यान से समझना, इसमें कहा गया एस टू एस, इसमें एस का ऑक्सीकरण अवस्था निकालनी है हमको, क्या करनी है, ऑक्सीकरण अवस्था ज्ञात करनी है। तो यहाँ से ध्यान से समझना, जिसको ऑक्सीकरण अवस्था निकालनी है इसको हम कुछ भी मान सकते हैं, एक्स वाई जेड कुछ भी मान सकते हैं, तो यहाँ पर इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर समझना, जो हाइड्रोजन होता है वो कितने, दो, तो दो हाइड्रोजन को, ये दो है तो दो को पहले लिखेंगे, और हाइड्रोजन का हम जानते हैं कितनी ऑक्सीकरण अवस्था होती है, प्लस वन। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, कोष्टक करके प्लस वन करेंगे, फिर प्लस करेंगे क्योंकि बीच में प्लस करना पड़ेगा, और किसकी ज्ञात करनी है यहाँ पर, एस की, तो एस को हम क्या कर देंगे, एक्स। चूंकि हम जानते हैं कि बीज गणितीय क्या होता है, जीरो होता है, क्या होता है, जीरो होता है। अब इसका पुटअप करेंगे तो टू इंटू वन तो कितना हो जाएगा, टू प्लस एक्स बराबर जीरो, तो x बराबर कितना हो जाएगा, ये इधर चला आएगा तो माइनस टू हो जाएगा। तो s की ऑक्सीकरण अवस्था कितनी हो जाएगी, माइनस टू हो जाएगी। उसी टाइप से यहाँ पर देखिएगा एग्जाम्पल ओ एफ टू, इसमें हमको F की ज्ञात करनी है, यानी फ्लोरीन की ज्ञात करनी है। अब ध्यान से समझना, यहाँ पर ऑक्सीजन है, केवल ही केवल ऑक्सीजन, न कि पराक्साइड है, तो ऑक्सीजन की माइनस टू होती है ऑक्सीकरण अवस्था, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस टू, लेकिन यहाँ पर ऑक्सीजन केवल एक है इसलिए इसको माइनस टू करेंगे, फिर प्लस करेंगे, यहाँ से किसकी ज्ञात करनी है हमको, एफ की, लेकिन एफ कितने, दो, तो दो करेंगे और एफ की ज्ञात करनी है यानी कि एक्स कर देंगे, बराबर जीरो हो जाएगा। तो minus two plus two x बराबर जीरो, तो यहाँ पर एक्स बराबर कितना हो जाएगा, ये उधर चला जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा, ये नीचे होगा, यहाँ पर होगा तो ये इसके नीचे आ जाएगा तो प्लस टू हो जाएगा, तो यहाँ पर x बराबर प्लस वन हो जाएगा, इसमें टू अपन टू तो क्या हो जाएगा प्लस वन, क्योंकि दो, दो एकम दो हो जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा किसकी, यहाँ पर फ्लोरीन की। समझ गए। अब गाइस इसमें क्या होता है वो समझना, एन टू ओ थ्री, इसमें हमको नाइट्रोजन की ऑक्सीकरण अवस्था ज्ञात करनी है। अब जिसकी ज्ञात करनी है उसको एक्स मानेंगे, लेकिन यहाँ पर नाइट्रोजन कितने दो, तो दो हम पहले लिखेंगे, फिर कोष्टक करके इसको एक्स लिख देंगे, प्लस क्या करेंगे ओ थ्री। देखो ओ थ्री यहाँ पर एन टू ओ टू होगा तब पराक्साइड कहलाता है, जबकि यहाँ पर ओ थ्री है इसलिए यहाँ पर पराक्साइड नहीं है, तो हम क्या करेंगे थ्री लिखेंगे, फिर माइनस टू इसकी ऑक्सीकरण अवस्था बराबर कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। देखिएगा इसको पुटअप करते हैं तो टू एक्स, फिर यहाँ पर देखो टू और थ्री इसका गुना करेंगे कितना हो जाएगा माइनस के सिक्स बराबर जीरो। तो यहाँ पर x बराबर कितना हो जाएगा, ये उधर चला जाएगा सिक्स, और ओपन कितना हो जाएगा यहाँ पर नीचे टू चला जाएगा, बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पर थ्री, तो गाइस थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर x बराबर कितना हो जाएगा प्लस थ्री, कितना हो जाएगा प्लस थ्री हो जाएगा। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर ध्यान से समझना, सी टू एच सिक्स इसमें हमको सी की ज्ञात करनी है, तो देखिए यहाँ पर जिसको ज्ञात करनी है उसको x मान देंगे, लेकिन यहाँ पर कितने दो, तो दो हम पहले लिख देंगे, ऐसा लिखे तो भी प्रॉब्लम नहीं होती है। प्लस क्या करेंगे, हाइड्रोजन सिक्स है तो सिक्स को पहले लिखेंगे, फिर हाइड्रोजन का प्लस वन होता है तो इसको इंटू वन भी कर सकते हैं, तो यहाँ पर बराबर जीरो हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा x बराबर माइनस सिक्स ओपन टू, तो यहाँ पर x बराबर माइनस थ्री हो जाएगी इसकी ऑक्सीकरण अवस्था। सो गाइस ये होता है इस टाइप से ऑक्सीकरण अवस्था हमको निकालनी पड़ती है किसी भी यौगिक या फिर अणु की। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो गाइस वीडियो यहीं एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।